Jai Hind, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sainik Samachar में एक नए वीडियो के साथ। साथियों, आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्डर के ऊपर बात करेंगे। अब पेंशन बंद नहीं होगी। जी हाँ साथियों, आपने सही सुना और जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, department of ex serviceman welfare ने पेंशनर्स के लिए जारी किया है एक बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश। आज हम इस वीडियो में उसी ऑर्डर को पूरा कवर करेंगे कि क्या है ये आदेश। आइए साथियों समझते हैं। साथियों, इस ऑर्डर में लिखी जानकारी को समझने से पहले हम ब्रीफ बैकग्राउंड जानते हैं कि ये जो आदेश आया है इससे पहले क्या रूल था। अब तक ये नियम था कि यदि कोई पेंशनर फैमिली पेंशन ले रहा है और किसी गवर्नमेंट सर्वेंट के मर्डर या मर्डर करने में मदद करता है तो उसकी फैमिली पेंशन इस प्रकार का ऑफेंस के चार्ज लगने के बाद बंद कर दी जाती थी और साथ ही साथ उसके परिवार के किसी भी अन्य मेंबर को उस फैमिली पेंशनर्स की जगह फैमिली पेंशन नहीं मिलती थी। और वापस यदि वही फैमिली पेंशनर कोर्ट से अंतिम फैसला आने पर यदि निर्दोष साबित हो जाता था तो वापस फैमिली पेंशन उसको ग्रांट की जाती थी। तो साथियों, सीधी सीधी बात यह है कि कोई भी फैमिली पेंशनर इस प्रकार की घटना में लिप्त के चार्ज लगने के दिन से उसको फैमिली पेंशन बंद कर दी जाती थी और उसके आगे किसी को भी फैमिली पेंशन इंटाइटल नहीं होती थी। लेकिन साथियों, अब department of ex serviceman welfare ने इस पॉलिसी में बहुत बड़ा बदलाव करते हुए एक महत्वपूर्ण आदेश जारी किया है कि 16 जून 2021 के बाद यदि कोई ऐसी घटना हुई है जिसमें डिफेंस फैमिली पेंशनर मर्डर की घटना में या तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली लिप्त पाया गया हो और जिस पर इस प्रकार के चार्जेस लगे हो तथा साथ ही साथ उसका जो मामला है वो न्यायालय में अंडर ट्रायल है, तो न्यायालय का अंतिम फैसला आने तक और दोष या निर्दोष साबित होने तक जो भी नेक्स्ट फोर होगा उसकी फैमिली में, वो बच्चे हो सकते हैं या डिसीज सोल्जर के पेरेंट्स हो सकते हैं, उनको फैमिली पेंशन मिलेगी। यह ऑर्डर साथियों ट्राई सर्विसेज के लिए लागू है, यानी आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और डिफेंस सिविलियंस, इन तीनों के लिए लागू है। यदि कोई ऐसा फैमिली पेंशनर है जो 16 जून 21 के बाद में ऐसी घटना में अंडर ट्रायल है और जिस पर चार्ज लगे हुए हैं, तो उनके परिवार के नेक्स्ट फोर जो भी एलिजिबल फैमिली मेंबर है वो फैमिली पेंशन के लिए क्लेम कर सकते हैं। उनका जो कंसर्न पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी होगी, पीसीडीए या जेसीडीए, उनको वो क्लेम रिकॉर्ड ऑफिस के थ्रू भिजवाएं। जब तक वो मेन फैमिली मेंबर है अंडर ट्रायल रहेगा तब तक नेक्स्ट फोर फैमिली मेंबर को पेंशन मिलती रहेगी। और मेन फैमिली मेंबर यदि निर्दोष साबित हो जाता है तो वापस पेंशन मेन फैमिली मेंबर को ट्रांसफर हो जाएगी।
साथियों, ये पूरा फैसला भारत सरकार द्वारा उस फैमिली पेंशनर के परिवार वालों की जो फाइनेंशियल कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है साथियों, जो कि सहायता करेगा उन फैमिली पेंशनर्स को जिनके ऊपर चार्जेस सही भी लग सकते हैं, गलत भी लग सकते हैं। लेकिन जब एक बार चार्जेस लग गए तो पेंशन तो बंद हो ही जाती है। जब एक जीविका यानी जीने का सहारा जब किसी को पेंशन ही होती है और वो पेंशन ही बंद हो गई, जो कि मंथली बीस से तीस हज़ार रुपये जो मिलती है, तो उस परिवार के सामने बहुत बड़ा संकट खड़ा हो जाता है। तो सरकार का महत्वपूर्ण कदम, हम इसका सम्मान करते हैं और जिस किसी फैमिली मेंबर के साथ में ऐसा हुआ है तो उनके नेक्स्ट पर जो भी फैमिली मेंबर है वो कोर्ट के, ट्रायल के, एफआईआर के प्रॉपर डॉक्यूमेंट लेके अपने जिला सैनिक बोर्ड में विजिट करें और इस ऑर्डर का हवाला देते हुए वो नेक्स्ट फोर फैमिली मेंबर को फैमिली पेंशन स्टार्ट करवाने के लिए क्लेम भिजवाएं।
इस वीडियो में इतना ही साथियों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। कृपया वीडियो को लाइक व शेयर करें व चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके Bell Icon प्रेस करना ना भूलें। Sainik Samachar चैनल के साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।